भारतीय केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा एयरलाइंस को सभी घरेलू उड़ानों में भोजन परोसने की अनुमति दे दी गई है। कोरोना वायरस बीमारी महामारी को देखते हुए 15 अप्रैल 2021 से एयरलाइन वाहकों को उन उड़ानों में भोजन परोसने की अनुमति नहीं थी जिनकी अवधि दो घंटे से कम थी। उड़ान की अवधि पर प्रतिबंध के बिना एयरलाइन घरेलू क्षेत्रों में परिचालन उड़ानें भोजन सेवाएँ प्रदान कर सकती हैं। खाद्य सेवाओं के साथ साथ मंत्रालय के आदेशानुसार यात्रियों को पत्रिकाओं और अन्य पठन सामग्री को फिर से शुरू करने की अनुमति दे दी गई है। मंत्रालय ने कहा कि खाद्य सेवाओं और पत्रिकाओं को फिर से शुरू करने का निर्णय कोविड केसलोएड के रूप में किया गया है। मंगलवार को दुबई से जयपुर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर लैंड करने वाली एयर इंडिया की एक फ्लाइट की यात्री सीट के नीचे कम से कम 75 लाख रुपए की सोने की छड़ें छिपाई हुई मिली हैं। एक यात्री को सीमा शुल्क अधिकारियों ने हिरासत में ले लिया है और लगभग 1500 ग्राम वजन वाली दो सोने की छड़ें भी जब्त की गई हैं। सीमा शुल्क विभाग के सहायक आयुक्त बीबी अटल ने बताया कि खुफिया जानकारी मिलने के बाद अधिकारियों ने एयर इंडिया के विमान ए आई नाइन फोर टू की तलाशी ली। कमिश्नर ने कहा कि सोने की छड़ें यात्री की सीट के कुशन के नीचे छिपी हुई मिली। पूछताछ के दौरान आरोपी यात्री ने खुलासा किया कि विमान में रखा गया सोना एक एयरलाइन कर्मचारी द्वारा एकत्र किया जाना था, जिसे वो नहीं जानता है। इस बीच जयपुर हवाई अड्डे के अधिकारियों ने कहा कि ग्राउंड स्टाफ की भूमिका की जाँच की जा रही है। जब्त की गई सोने की छड़ें निन्यानवे दशमलव पाँच शून्य फीसदी शुद्ध हैं और इनकी कीमत लगभग पचहत्तर लाख नौ हजार रुपये है। सीमा शुल्क अधिनियम की धारा उन्नीस सौ बासठ के तहत सोने को जब्त कर लिया गया है।